आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, देखो हमें प्रश्न दिया हुआ है, दी गई आकृति में ए बी सी की भुजा BC को बिंदु D तक बढ़ाया गया, यहाँ तक बढ़ा दिया गया और ये 128 दे दिया गया कोण और ये 43 डिग्री दे दिया गया। तो हमें क्या पूछा है, बी ए सी, बी ए सी इस कोण की माप और इस कोण की माप हमें बतानी है। तो देखो हम चूंकि ये गुणधर्म लिख देता हूं मैं कि एक सरल रेखा पर कोण, एक सरल रेखा पर कोण 180 डिग्री होता है और वो सरल रेखा कहाँ है वो मैं बताता हूँ। होती है सरल रेखा एक सौ, ये एक सरल रेखा है, ये पूरा कोण कितना होगा 180 डिग्री के बराबर, क्योंकि यहाँ पर मैंने गुणधर्म बता रखा है सरल रेखा पर कोण 180 डिग्री होता है। तो यहाँ से क्या जाएगा, कोण ए सी बी, कोण ए सी बी प्लस 128, ये इन दोनों का योग किसके बराबर होगा, 180 के बराबर, क्योंकि ये सरल रेखा पर कोण 180 के डिग्री बराबर होता है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, कोण ए सी बी बराबर कितना आ जाएगा, 180 माइनस 128। तो 180 माइनस 128 कितने होते हैं, 52 डिग्री। ओके, तो यहाँ से हमारे पास ए सी बी कोण कितना आ गया, ए सी बी ये आ गया 52 डिग्री। ओके, तो हम एक गुणधर्म और जानते हैं, ये पूरा त्रिभुज है, तो त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग किस किसके बराबर होता है, 180 के बराबर होता है। तो मैं यहाँ से लिख सकता हूँ त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री के बराबर होता है। तो त्रिभुज के तीनों कोण कौन कौन से हो गए, ये तो कोण बी ए सी, ये तो ये, ये वाला कोण हो गया, और एक कोण कितना हो गया ए बी सी, 43 डिग्री दिया हुआ है, और एक कोण ए सी बी, ये हमने 52 अभी निकाला है। तो इस तीनों का योग किसके बराबर होगा, 180 डिग्री के बराबर। और क्यों होगा, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग किसके बराबर होता है, 180 डिग्री होता है। तो तीनों कोण मैंने लिख दिया और इनका योग किसके बराबर कर दिया, 180 डिग्री के बराबर। तो मैं यहाँ से निकालूंगा, तो कोण बी ए सी प्लस इन दोनों को जोड़ोगे तो 95 डिग्री बराबर 180 डिग्री। तो यहाँ से बी ए सी कोण आ जाएगा हमारे पास, तो कोण बी ए सी बराबर 180 माइनस पचानवे, तो 180 माइनस पचानवे कितने होते हैं, 85 डिग्री। तो हमारे पास बी ए सी कितना आ गया, 85 डिग्री। और ये भी उत्तर है और ये भी हमारा उत्तर है, क्योंकि हमने प्रश्न में बी ए सी और ए सी बी दोनों की माप पूछी है। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।